9,74,000 रुपे की spelling क्या होती है और 9,74,000 रुपे को check पर लिखने का सई तरीका क्या होता है यह हम आज इस फीडियो में सीखेंगे 9,74,000 रुपे को English में हम 9,74,000 रुपीज कहते हैं और अगर हम account पे check देना चाते हैं तो check के सबसे उपर corner में हम account पे only लिखेंगे पे जहाँ पर पे ABC name लिखा हुआ है वहाँ पर आप उस person या company का name लिखेंगे जिसे आप check देना चाते हैं और नीचे आप लिखेंगे 9,74,000 रुपीज और इसके spelling होती है और उसके नीचे 9,74,000 रुपे मातर लिखने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि आप हिंदी या इंग्लिश किसी एक पाशा में चेक परें और आइटन साइट में जो box दिया हुआ है उसमें 9,74,000 रुपे को अंकों में लिखना है जिसके लिखने का तरीका है 9,74, फिर तीन बार आपको 0 लगानी है और नीचे जहाँ आपका नाम लिखा है वहाँ उस नाम से उपर आपको अपने signature करने होते हैं ऐसे ही और वीडियोस देखते रहने के लिए हमारी चैनल को सिब्सक्राइब करें अगर आपको हमारा पर्यास पसंद आया है तो हमारी वीडियोस को लाइक करें आपके लाइक हमारे लिए बहुत माइने रखते हैं झाल से झाल से तो करें रहने होते हैं